TypesOfMatrices पढ़ेंगे। तो इसमें सबसे पहले हमारे साथ रो मैट्रिक्स है, नंबर टू पे कॉलम मैट्रिक्स, थर्ड नंबर पे Square matrix, फोर्थ पे Rectangular matrix, फिफ्थ यानी ज़ीरो मैट्रिक्स और नल मैट्रिक्स भी कह सकते हैं, सिक्स पे Diagonal Matrix है, सेवन पे स्केलर मैट्रिक्स एंड एट पे आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। तो सबसे पहले हम रो मैट्रिक्स के बारे में पढ़ेंगे। रो मैट्रिक्स क्या होता है? तो रो मैट्रिक्स में यानी जब हमारे साथ वन रो आ जाए तो उसे हम यानी रो मैट्रिक्स कहते हैं। आप इस तरह भी लिख सकते हैं, a row matrix have only one row is called row matrix. यानी a row matrix has only one row is called row matrix. जब हमारे साथ यानी रो मैट्रिक्स में वन रो हो तो उसे हम यानी रो मैट्रिक्स कहते हैं। For example A comma B, ये हमारे साथ एक मैट्रिक्स हो गया, तो ये हमारे साथ रो फॉर्म में है, तो इसको हम यानी रो मैट्रिक्स कह सकते हैं। इसी तरह वन थ्री फोर, यानी ये भी रो मैट्रिक्स हो गया क्योंकि इसमें भी वन रो है। इसी तरह जब भी मतलब कोई मैट्रिक्स रो की फॉर्म में आ जाए तो उसे हम रो मैट्रिक्स कहते हैं। अब हम कॉलम मैट्रिक्स की तरफ चलते हैं। यानी कॉलम मैट्रिक्स में हम यानी कॉलम के बारे में पढ़ेंगे। A matrix which has just one and only one column, यानी जब हमारे साथ एक मैट्रिक्स हो और इसकी जस्ट वन कॉलम हो तो उसे हम यानी कॉलम मैट्रिक्स कहते हैं। For example A and B, यानी ये हमारे साथ कॉलम फॉर्म में है तो इसको हम कॉलम मैट्रिक्स कह सकते हैं। Example number two, one three five, और इसी तरह example number three टू फोर सिक्स एट। यानी जब भी हमारे साथ इसी तरह कोई मैट्रिक्स आ जाए और वो कॉलम की फॉर्म में हो तो उसे हम कॉलम कॉलम मैट्रिक्स कह सकते हैं। अब हम Square matrix के बारे में पढ़ेंगे। यानी a matrix in which number of rows and column are equal is called square matrix. यानी एक ऐसा मैट्रिक्स जिसमें नंबर ऑफ रोज़ और नंबर ऑफ कॉलम हमारे साथ इक्वल हो तो उसे हम Square matrix कहते हैं। यानी फॉर एग्जांपल ये हमारे साथ एक मैट्रिक्स है, इसमें यानी फोर एलिमेंट है, यानी ये एक रो हो गया और एक रो ये हो गया, यानी इसमें टू रो है और इसी तरह इसमें टू कॉलम है, C one and C two. यानी हमारे साथ टू रो हो गए, यानी two by two, two row हो गए और टू कॉलम हो गए, तो ये हमारे साथ Square matrix है क्योंकि इसमें नंबर ऑफ रोज़ भी टू है और नंबर ऑफ कॉलम भी टू है। तो इस तरह जब भी कोई मैट्रिक्स आ जाए तो उसे हम यानी Square matrix कहते हैं। अब हम Rectangular matrix के बारे में पढ़ेंगे। A matrix in which number of rows and column are not equal. एक ऐसा मैट्रिक्स जिसमें नंबर ऑफ रोज़ और कॉलम इक्वल ना हो तो उसे हम Rectangular matrix कहते हैं। यानी डिफरेंस स्क्वायर और Rectangular matrix में ये है कि Square matrix में number of rows and column equal होंगे और Rectangular matrix में यानी number of rows number of rows and column are not equal, यानी इसमें रोज़ और कॉलम की नंबर्स इक्वल नहीं होंगे। फॉर एग्जांपल ये हमारे साथ एक एग्जांपल है, A B C D E F, यानी इसमें नंबर ऑफ रोज़ हमारे साथ यानी टू है, एक रो ये हो गया और एक रो ये हो गया, तो इसमें नंबर ऑफ रोज़ हमारे साथ टू है, यानी number of rows are two. और इसी तरह जब हम कॉलम की तरफ देखेंगे तो इसमें कॉलम हमारे साथ थ्री है, यानी column number one, column number two, column number three, तो इसमें यानी number of column are three, तो इसमें यानी नंबर ऑफ रोज़ और कॉलम में डिफरेंस है। तो इस तरह आप लिख सकते हैं टू बाई थ्री, यानी जब भी हमारे साथ नंबर ऑफ रोज़ और कॉलम इक्वल ना हो तो उसे हम Rectangular matrix कहते हैं।
अब हम यानी ज़ीरो मैट्रिक्स और नल मैट्रिक्स के बारे में पढ़ेंगे। यानी any matrix in which all the elements are equal to zero, यानी जो भी हमारे साथ मैट्रिक्स हो और उसकी सारे एलिमेंट ज़ीरो की बराबर हो तो उसे हम नल मैट्रिक्स या ज़ीरो मैट्रिक्स कह सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे साथ एक मैट्रिक्स है यानी ज़ीरो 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 ज़ीरो, तो ये हमारे साथ नल मैट्रिक्स हो गया। और इसी तरह एक एग्जांपल ये है zero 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 zero, यानी ये हमारे साथ नल मैट्रिक्स हो गया। स्क्वायर और रेक्टेंगुलर कोई मैटर नहीं करता है, तो यानी इसको हम ज़ीरो मैट्रिक्स कह सकते हैं। यानी अगर हमारे साथ अगर स्क्वायर में आ जाए या Rectangular matrix की फॉर्म में आ जाए तो भी हमारे साथ ये ज़ीरो मैट्रिक्स ही होगा। अब हम Diagonal Matrix के बारे में पढ़ेंगे। यानी इसमें अक्सर स्टूडेंट गलती कर बैठे हैं, यानी गलती करते हैं। A square matrix in which all the element are zero, एक ऐसा Square matrix जिसमें ऑल द एलिमेंट्स यानी ज़ीरो हो एक्सेप्ट द डायगोनल एलिमेंट, यानी डायगोनल एलिमेंट के अलावा, is known as diagonal matrix, उसे हम Diagonal Matrix कहते हैं। फॉर एग्जांपल ये हमारे साथ एक मैट्रिक्स है यानी वन ज़ीरो ज़ीरो थ्री, यानी ये हमारे साथ ज़ीरो है और ये भी ज़ीरो होना चाहिए। अगर यहाँ पे ज़ीरो होता तो फिर यहाँ पर भी ज़ीरो होता, तो ये दोनों यानी डिफरेंस है और ये हमारे साथ ज़ीरो की बराबर है, तो ये हमारे साथ Diagonal Matrix हो गया। फॉर एग्जांपल एक मैट्रिक्स ये है two zero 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 three zero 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 minus five, यानी ये यहाँ पे सारे डिजिट ज़ीरो की बराबर है और ये डायगोनल जो है ना ये हमारे साथ यानी ज़ीरो के बराबर नहीं है, ये डिफरेंस है, तो इसको हम यानी Diagonal Matrix कहते हैं। जब Diagonal Matrix में यानी इसी तरह कोई डिजिट आ जाए और वो मुख्तलिफ हो और बाकी सारे ज़ीरो के बराबर हो तो उसे हम यानी Diagonal Matrix कहते हैं। Matrix in which all the element lying on the main diagonal of the matrix, यानी एक ऐसा Square matrix जिसमें सारे एलिमेंट डायगोनल की फॉर्म में हो और वो इक्वल होना चाहिए, and the remaining element of the main diagonal are all zero, और बाकी सब एलिमेंट जो है ना वो ज़ीरो की बराबर हो तो उसे हम स्केलर मैट्रिक्स कहते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे साथ एक मैट्रिक्स है तो इसमें डायगोनल एलिमेंट जो है ना ये सेम है और ये दोनों ज़ीरो के बराबर है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं यानी seven zero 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 seven zero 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 seven, तो इसमें भी यानी ये डायगोनल एलिमेंट सेम है और बाकी सब ज़ीरो की बराबर है। और इसी तरह अगर एक और एग्जांपल की तरफ आप देख ले तो यहाँ पर भी one by two zero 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 one by two zero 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 one by two, तो इसमें भी यानी डायगोनल एलिमेंट ज़ीरो है। जब भी हम सॉरी डायगोनल एलिमेंट सेम है, जब भी हमारे साथ डायगोनल एलिमेंट सेम आ जाए तो उसे हम स्केलर मैट्रिक्स कहते हैं। अगर डायगोनल एलिमेंट सेम ना हो तो उसे हम यानी Diagonal Matrix कहते हैं। अब हम यानी अब हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स की तरफ चलते हैं। अब हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स के बारे में पढ़ेंगे। यानी when the diagonal element are equal to one, जब डायगोनल एलिमेंट हमारे साथ यानी वन की बराबर हो जाए and the remaining are and the remaining element are equal to zero और बाकी रिमेनिंग एलिमेंट हमारे साथ ज़ीरो की बराबर हो जाए तो उसे हम यानी आइडेंटिटी मैट्रिक्स कहते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक मैट्रिक्स है वन ज़ीरो ज़ीरो वन, तो यहाँ पर यानी डायगोनल एलिमेंट वन की बराबर है और बाकी सब ज़ीरो की बराबर है। इसी तरह एक और एग्जांपल देता हूँ, one zero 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 one zero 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 one, तो यहाँ पर भी यानी जब आप देख ले तो डायगोनल एलिमेंट वन की बराबर है, तो ये हमारे साथ आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो गया। So thank you for watching.